विधानसभा चुनाव का जाहिर तौर पर आगाज हो गया है। कल ही मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने कहा कि सितंबर में आचार संहिता लग सकती है। बीजेपी ने अपना प्रचार प्रसार शुरू भी कर दिया है। कांग्रेस संगठनात्मक ढांचे की भी बात कर रही है। उधर अशोक तंवर कह रहे हैं कि चुनाव तो हमारे नेतृत्व में ही लड़ा जाएगा। पिछली बार भी चुनाव उनके नेतृत्व में लड़ा गया और स्थिति क्या रही सभी को पता है। इस बार कांग्रेस क्या रणनीति नहीं तैयार कर रही उस विषय पर जानते हैं। हमारे साथ विधायिका जो है गीता भुक्कल जी हैं। मैडम, पिछला चुनाव आपने अशोक तंवर जी के नेतृत्व में लड़ा, स्थिति आपके सामने आई कि 10 की 10 सीटें चली गई। अशोक तंवर कह रहे हैं मैं इस्तीफा नहीं दूंगा, मैं हटूंगा नहीं, मेरे नेतृत्व में चुनाव लड़ना होगा। संगठन को अगर लगता है कोई कमजोर कर रहा है तो उसको चाहिए कि हमारे साथ मिलकर संगठन मजबूत करे। तो क्या मैडम हर बार कांग्रेस हार का ही मुंह देखना चाहती है?
देखिए, लोकसभा के चुनाव के बाद जो स्थिति पूरे देश भर में बनी और विशेष तौर से हरियाणा प्रदेश में बनी, उसमें आपने देखा होगा हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी जी ने स्वयं भी इस पे इस्तीफा दे दिया और पूरी जगह चिंतन मंथन चल रहा है कि क्या कारण रहे, क्या कारण रहे। चुनाव तो हमारा लोकसभा का था और केवल और केवल डायरेक्ट मोदी जी के नाम पर जो है लोगों ने वोट मांगे और लोगों को वोट मिले। आज हम लोग इस बात को लेकर आदरणीय चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी ने जैसा आह्वान किया है, पहले भी बहुत सी हमारी यात्राएं और कार्यक्रम, रैलियां, जलसे होते रहे हैं। चार तारीख को हम लोग रोहतक में हमारे जिले पूरे स्टेट लेवल का एक कार्यकर्ता सम्मेलन करने जा रहे हैं। उसके बाद 18 तारीख से चुनावी बिगुल पूरी तरह से महापरिवर्तन रैली जो कि रोहतक में होगी, उसका एक बिगुल फूंक देंगे और हम बीजेपी को बता देंगे कि कांग्रेस जो है बहुत मजबूती के साथ हरियाणा में उतरेगी।
जाहिर तौर पर कांग्रेस की रणनीति 18 तारीख से शुरू होगी। 18 तारीख को स्थिति स्पष्ट होगी कांग्रेस क्या गेम प्लान लेकर के आ रही है। लेकिन कहते हैं राजनीति में कभी भी किसी को कमजोर नहीं समझना चाहिए। भारतीय जनता पार्टी को लगता है कि कांग्रेस बिल्कुल कमजोर हो चुकी है, इनेलो खत्म हो चुकी है, लेकिन कांग्रेस एक बार फिर नए तरीके से नए जोश के साथ आने को तैयार है। देखना दिलचस्प होगा कि 18 तारीख को क्या फैसला आता है। कैमरामैन सियाराम के साथ Kumar Ramesh, R9 TV, Chandigarh.